असलामु आलेकुम, मैं नेम इस परम, मैं हर्मान, मैं मन्जुतिक, वेलकम बाक टो आज चैनल गाइज काम करना, बस सीखना और काम करना, और कुछ भी नहीं, अगर आप मेहनत करने में विश्वास रखते हो, तो आप मुझे इंस्टेग्राम पे मेसेज कर सकते हो, और वहाँ पे जस्ट वर्क लिख के भेजो, मैं आपको कॉन्टेक्ट करूँगा 24 आवर्स और 48 आवर्स के अंदर, और देखते हैं अभी नेक्स्ट वीडियो कैसा होगा, और आज का वीडियो बहुत इंटरस्टिंग होने वाला है, मुहम्मद अली मिर्जा सहाब ने नुपर शर्मा को रिपलाइ दिया था, उनकी वीडियो बहुत ज़्या पॉपिलर हो रही है, और मुझे भी देखना है उनकी वीडियो में ऐसा क्या है, क्योंकि हम तो उनको रोजी देखते हैं, कुरान क् सेशन नंबर 47 मुनाकिद होने जा रहा है, आपके सूलाथ ये पर्चियों की शकल में मेरे पास आ चुके हुएं, इन्हें डिसकस करते हैं इन्शालला, बाद में, पहले इस वीक में एक करिंट इशू के तोर पर एक वर्ड लेवल के उपर इशू सामने आया है, और इशू प्रोग्राम में लाइव शो के अंदर, हमारे जो प्रोसी मुलक हैं, इंडिया, उसमें जो हुकमरान जमात हैं, बीजे पी, उनकी एक कोई रुकन हैं, उनोंने लाइव डिसकेशन के दुनान, कुछ तोहीन अमेज, अलफास जो हैं, वो इस्तमाल किये इसलाम के हवाले से, और पिखंबर इसलाम के हवाले से, सल्लालाहु आलियू आलियू वसल्म, ये वाक्या 26 मई 2022 को हुआ, कुछ लोकल लेवल के उपर इहतजाज हुए, लेकिन कोई उसको पजीराई नहीं मिली, फिर अचानक से, जून के दूसरे हफ़ते में दुबारा से एक लैर उठी और प मुमालिक, जो आज तक, इंडिये के सामने जुके हुए थे, अपनी तजारत की वजा से, जाहर है वो सस्ती, अजनास उन से लेते हैं, मोर देन 85 बिलियन डॉलर्स की ट्रेड है, इंडिया की, इन अरब मुलकों के सार, सौदिया अरब हो गया, यू, ए, ई, और बाकी कतर व हैं, उन में टॉप अफ लिस्ट, हमारा ये सब कॉंटिनेंट का एरिया है, दुनिया में सबसे अमीर इलाका ये हुआ करता था, जब तक अंग्रेज यहां नहीं आये थे, और उसके बाद, पिर आपको पता है, डाउन फाल शुरू हो गया, चूंके टेकनलोजी की दुनिय हैं, खैर, ये जितने अरब मुबालिक हैं, आपने देखा होगा, पहले जब कभी भी कोई गुस्ताखाना इशूज होते हैं, फ्रांस के हवाले से, यॉरप के हवाले से, इनकी हमेशा या तो स्टेटमेंट आती है, या हलकी सी को धीली स्टेटमेंट आती है, बस उससे नहीं करते हैं, ना इन मुलकों को कोई खतूत लिखते हैं, वो ना कहते हम आपकी प्राडेट्स का बाइकार्ट कर देंगे, इंडिया ने ऐसा आखर कौन सा जल्म कर दिया था, जो उससे पहले दूसरे मुलकों ने नहीं किया हुआ था, तो ये मुसलमानों को सोचना चाहि थे ना, कि इंडिया को देखो अजाद पॉलीसी है, वो रशिया से भी ले रहा है, अमेरिका से भी उसके इच्छे तालुकाद है, तो मेरे खैले आप इंडिया को भी पता चल गया होगा, और इमुनान खान साब को भी पता चल गया होगा, कि वो जब चाहें, जिस की चाहे गिची मरोड देते हैं जो दुनिया में सूपर पावर है और डिजर्व करते हैं जाहरा उन्होंने ये मनसब अर्न किया है जब अर्न किया है तो उनका ओर्डर चलेगा वर्ड ओर्डर एक नैच्रल चीज़ है ये यानि को मैं फखर से नहीं कहा रहा ये दुख है लेकिन ये रियलिटी है इसे एक्सेप्ट करना चाहिए और ये वो रियलिटी है जो जब एक मजभी जमात के धरने इमरान खान साथ की हगूमत में जारी थे तो उसवक्त जो उननोंने कौम से आके खताब किया था कि अगर हम फ्रांस क स्वीड को निकाल देगे तो हमारी मेजर तजारत तो योर Hispan यूनियन के साथ है और अमेरका के साथ है और ये सारे दूसे के कहने में तो हमारा नुकसान हो जाएगा लेहाजा हम ये काम नहीं कर सकते हमें मजबूर ना करें लेकिन यही बातें जब ये रशिया की तरफ हाथ बढ़ा रहे थे तो इन्हें पता थी कि ये प्रैक्टिकली ये भी पॉसिबल नहीं होगा वही हुए है अरब मुल्क जो है व कि हाँ जी अब आया है इंडिया काबू में तो आप लोग ऑफिशल स्टेटमेंट्स तें ये जो मैं आपको बता रहो हूँ ये रियल टाइम औरिजिनल डैटा है हम चुके सिर्फ लोकल अपनी खबरें सुन रहे होते हैं वर्ल्ड पॉलिटिक्स क्या हो रही है वो आपको मुसल्मानों की थी एक इमरान खान साथ और दूसरे तयीब अर्दगान इसलामोफोबिया के खिलाफ गुस्ता खाना काट्टूंस के खिलाफ उस वक्ति सारे अरब मुल्क सोय पड़े वे थे वो जो कुछ हो रहा था वो इससे बड़ा था ये तो एक स्टेटमेंट दी उस आप किसी के रिजण पर हमला करेंगे उसके जवाब में वो आप के रिजण पर हमला करेगा कोई औरगनायस तरीके से एक काम नहीं चला था एक हालसादी条रबा टीवी टाउप शो में हो गया और उसके उपर एक्शन मीं ले लिया भीजेपी ने दबाउ में आके लेकर अब अभी तक उसको ठंडा नी होने दे रहें basically वो इंडिया को उसकी वकात में रख रहे है कि तुझे बड़ा शोग है ना रशिया के साथ तजारत करने का तो तेरा शोग निकाल देते है तुझे बड़ा फखर है ना कि मैंने सब के साथ बना के रखी हुई है तो तुझे बता देते हैं कि दुझे बता देते हैं कि दुझे में हुकम किसका चलता है ये है पीछे उसके reason बाकी जो real time उदर हुआ उसको ज़एरा चिंगारी एक दिखाने की दुरूत थी और पूरी दुनिया में इन्होंने एह मामलात कड़े कर दी है वो जो प्रोग्राम के अंदर जो कुछ हुआ और जो तीन इतराजाद उसने उठाए नमबर वन उसने कहा कि जी उड़ने वाले गोड़े के जिकर तुमारी किताबों में मुझूद है यानि नभी स्लिए लिए वाले वाले सलम का वाक्या मेरा उचूँ इसकी तरफ उसने उसे हिट किया और उसे इस फिजिकल वर्ड से जोड़ते वे एक समझ लें अनसाइंटिफिक फिनॉमिना के तौर पर पेश किया ये ननसाइंटिफिक फिनॉमिना के तौर पर दूसरा उसने नभी सल्वालाहु आलेही वालिव सल्म की स्यदा आईशा के साथ कम अमर की शादी को टार्गेट किया ये बिसिकली ज्यादा हमारे लिए तकलीव दे चीज थी दूसी चीज़ा चले हो सकता है कि जी को समझनी आई है कोई जबर्दस्ती की शादी नहीं हुई भी मर्जी की शादी हुई भी है औरत बालगा हो चुकी भी है उसके बाद रुखस्ती हुई है इसके अपर इतरास बनते हैं यह डिफरेंस कोई कहते है जी वो 19 साल थी, कोई कहता है जी 9 साल थी मैं कहता हूँ इसे कुफर नी पढ़ता 9 साल हो, 19 साल हो 29 साल हो, 99 एर्स हो जब दो मर्दों और आपस में इत्वाद के साथ शादी कर लें हकमेर के एवस एज डिफनस जो भी हो, इसके पर कोई इतरास तो बनता ही नहीं यह को जबरदस्ती वाला मामला ही नहीं है इसको खेर मैं बाद में ड्रास करता हूँ और तीसी चीज उसने का कि पर नहीं हकीम में लिखा है कि जमीन फ्लैट है हाँ, चीक है, यह हम बात कर सकते हैं कि भई वो जो फ्लैट कमाना तुमने लिया है वो वही है जो अलमा किराम सब कॉंटिनेंट के मेरे कलिप्स आउट अफ कॉंटेक्स काट के तो अपना लुकमा उनके मुँ में डालते है तुमने पुरान से जो स्टेटमेंट उठाई है पुरान लिटरेचर की जबान में बात करते हैं वो उस तरह की बात है नहीं थी जो तुमने उसको रंग दिया ये फिजिकल वर्ड से तालुक रखती है चीज़ ठीक हम इसका जवाब देंगे इसके लावा भी आयदें मसले उठाते रहते हैं कभी सुरह तौबा की आयात उठा लेते हैं कुरान में लिखावा है कि जहां भी कोग काफिर नजर है उसे कतल कर दो इसी तरीके से इसलाम तरवाज के जोर के उपर फैला है इस किसम के तरजात आप सुनते रहते हैं खैर इसके उपर घंटों बोला जा सकता है लेकिन फिल वक्त मैं इसके उपर आता हूँ पहले तो आप वो सेनेरियो देखें उस टीवी प्रोग्राम का उस टीवी प्रोग्राम के अंदर पहल जो है मुसल्मान की जानिब से हुई है उसका आपको अंदाजा होगा अभी तो अधूरे क्लिप चल रहे हैं वो भी बड़ी मुश्किल से मुझे एक क्लिप मिला और ज्यादातर तो उन्होंने गाय भी कर दी है सोशल मीडिया से खुद भी उन्होंने कटिंग कर दी को रियल टाइम किसी ने रिकॉर्ड कर लिया था टीवी प्रोग्राम से तो वो चल रहे हैं तो उस औरत के आपको जवाब के अंदाज से पता चल जाएगा कि वो रिबटल कर रही है क्योंकि जब वो मुसल्मान ने वो बात किये तो उसने गाया कि अच्छा आप अगर इस तरह की बातें करोगे न तो हम भी यह कहेंगे तो यह पहला मुझरिम तो वो मुसल्मान है जो किसी के रिलिजन के बारे में इस तरीके से लाइव टीवी प्रोग्राम के अंदर आके बात कर रहे है और यह बिल्कुल कोई कुरान और सुन्नत की तालीमात नहीं है कि आप किसी के रिलिजन का मजाक उड़ा है जब कि वो आपके मुखालिफ को रिलिजन है एक तो है कि मैं मुसल्मान हूँ मेरे सामने मुसल्मान बैठा है वो कहता है मैं कुरान को मानता हूँ मैं कहता हूँ मैं कुरान को मानता हूँ वो कहता है मैं बुखारी मुसलिम को मानता हूँ अब मैं उसे कुरान से पढ़ पढ़ के सुना रहा हूँ इया का नाबुदू वा इया का नस्ताइन और वो आगे से पढ़ पढ़ के सुना रहा है सुन फर्याद पीरा पीरा मेरी फर्याद तुन सुनी काम थार के हूँ अब जब मैं उसका मजाग उड़ा रहा हूँ ना तो बेसिक लिए एक आपोजिट रिलिजन नहीं है उसे मैं कहा रहा हूँ कि तू मेरे रिलिजन का नाम लेके मेरे रिलिजन की तालीमात को बिगाड के पेश कर रहा है कस्टोडियन तू बरावे कुरान और सुनत का तो ये तो मैं तुझे अजाज़त नहीं दूँगा कि तू कुरान और सुनत के मकाबले पे बाबों को पेश करे ये मजाग उड़ाना नहीं होगा ये ज़रा मैं आपको डिफरेंस बता रहा हूँ लेकिन वंस जब आपोसिट रिलिजन के लोग बैटे होते हैं ना उनके साथ पिर आपने डिस्केशन करते वक्त जाहर है कि उनके लिए तो नबी लिए तो नबी लिए बिलिए अल्ला के पेखंबर नहीं है ना और हमारे नजदीक उनके रिलिजन में खामिय मुझूद है तो फिर हमें अलफाज के चुनाओं पर जरा तफक्र करना चाहिए और ये कुराने हकीम की तालिमात हैं सूरत अनाम में अल्ह ताला ने पारा नमबर आप सैमन में आजाएं पारा नमबर सैमन की आखरी सफ़े के उपर सूरत अनाम की आएट नमबर 108 है आउदु बिल्लाहि मिन श्यतान रुजीम बिस्मिल्लाहि रर्रह्मान रर्रहीम मत गाली दो मत बुरा कहो उन हस्तियों को जिनको ये अल्लह के सिवाप पुकारते है यानि अब ये स्पेसिफिकली मुश्रकीन अर्ब के हवाले से ये बात हो रही है कि ये जिन हस्तियों को अल्लह के सिवापना माबूद मुश्किल कुशा हाजत रुआ माने हुए हैं उन्हें गाली मत तो पस ये लोग फिर अल्लह को गाली देंगे दुश्मनी में आकर गुस्से में आकर बगेर इल्म के बिल्कुल इस तरीके से हर अमत के लिए उसके आमाल समार दिये गए हैं फिर तुमें लोट कर जाना है इन सब को उनके रब की तरफ युनब्यूभूं बिमा कानु या अमलून तो फिर अल्लह ताला उनको बता देगा जो कुछ वो दुनिया में अमाल किया करते थे या आखरत में फैसला हो जाएगा इसका ये मतलब नहीं कि आपने दावत नहीं नहीं उतरना नहीं उतरना उन हस्तियों के बारे में जिनके बारे में इनके इस तरह के नजरियात हैं तो ये है वो बुनियादी आयत कि जिसकी बुनियाद पर हम ये कलेम करते हैं कि इसलाम कहता है कि आपने किसी के रिलिजन की जो मुकदस हस्तियां हैं उनके बारे में गा قیر والا معاملہ نہیں کرنا वरना वो फिर اللहताला को गाली हैं देंगे नाओधू बिल्लह बगार इल्म के और अल्ला ने देखे उन्हें बेनिफिट दिये कि वो बगार इल्म के ये कर रहे होंगे कोंकि उन्हें तो अल्ला की शांका नहीं अंदाजा तुम्हें तो पता है ना तो ऐसी कोई हरकत ना करो जिसकी वरा से इसलाम की बदनामी हो अल्ला को गाली देता है अल्ला को कोई फरक नी पड़ता लेकिन मसला है रिलिजन का जाहरा जब रिलिजन बदनाम होता है तो फिर रिलिजन को लोग एकसेप्ट नी करेंगे accept नहीं करेंगे तो अपनी आखरत बर बाद करेंगे तो अल्ला तो नहीं चाहता कि उसके बंदे जहन्नम में जाएं ये भी अल्ला इंसानियत पर ही रह्म फर्मा रहा है ये बात करें तो रिबटल करते हुए उस औरत ने इचांद एक जुम्ले बोले और उसमें खैर एंकर ने भी इंटर्वीन किया उसमें खैर मामला वो ठाप हो गया फिर उसके बाद कहीं वो वीडियो लीक हुई और फिर मुकदमा हुआ मामलात आलमोस सैटल हो गए वो भी बैक फूट पे चलीगी फिर आपको पता कि वो एक वर्ड पॉलिटिक्स थी वो उठाई की बात अब इस वक्त पूरी दुनिया के अंदर वो बात हो रही है बलके अभी ये मंडे वाले दिन जो प्रामिनिस्टर है पाकिस्तान के शवाज शरीफ साब उन्होंने कहा के पार्लिमेंट में इसे उठाया जाएगा वो जहरे इसलिए उठा रहे हैं के पूरी दुनिया में फजा बनी वी है जब अरब मुल्क जो हैं वो एक चीज़ को गोद ले ले लेते हैं तो फिर पाकिस्तान के लिए तो वैसी बड़ा असान हो जाता है उस मामले को आगे लेके चलना बेसिकली इसके पीछे रीजन ये थी ये मैं आपको इसलिए बता रहूं कि इस तरह के वाकियात के उपर इस वक्त जो अरम मुलकों के सफीर है या अरब मुलकों के जो बड़े है या हमारे मुलक के बड़े है वो तो बैटे में एक टिनिशन कमरों के अंदर मर रा कौन है अवाम आपने वीडियोंस देखी है किस त elaboration करें है माँ पे मुसलमानों की और मुसल्मानों को भी ये समझ नहीं आती है कि वो इतजाज करते हुए किस लेवल तक उन्होंने जाना है किस लेवल तक नहीं जाना जबके इतनी खर दमाग किसम की हुगूमत बैठी ही हो एक मेंटल किसम का इंसान मूदी जो एक कटर किसम का और्थोडॉक्स किसम का आप कह लें या फंडमेंटलिस किसम का हिंदू है उससे आप एकस्पेक्ट करेंगे कि वो मुसल्मानों के साथ कोई अच्छा सुरू करेगा वो तो पहले ही बहाने डूंड रहे है उसका तो पूरा ट्रैक रिकार्ड जो है वो एंटी मुसलिम है और आप देखें मुझे किस ना पुलिस वाले जो है वो पटाई कर रहे हैं लोगों की और पकट पकट के उन्हें जेलों में डाल रहे है और हमारे मुल्क में भी खैर इस दवा तो बड़े मुसल्मान तेरी इमलाग क्योंके फ्रांस तक तो हम पहुँच नहीं सकते सो गाइस यह था हमारा वीडियो और इंजिनियर मुहमद अली मिर्जा साहब हमें भी पता नहीं था यह चीज़ बहुत अच्छे से देखा मतलब कितने लोग कितने ज़्यादा हम अपने खुद पर लेके चलते हैं कि हमने क्या सुना क्या समझा और उन्होंने बिल्कुल कितनी मैचूर बात किये कितनी मैचूर और लोग कितनी अनमैचूर हैं इंक्लोडिंग अस हम भी अनमैचूर हैं यह चीज़ को लेके क्योंकि हम भी मीडिया की बातों में सुनके भाई उस बंदी ने ऐसे बोला ऐसे कैसे बोल दिया उस बंदी ने है न हम भी यह सोच के बट यह बात बिलकुल सही है कि सुरत अनाम में जैसे उन्होंने बताया कि लिखा हुआ है किसी के भी religion को disrespect नहीं करना चाहिए और यह बिलकुल सही बात है और सबसे पहले अगर हम किसी के religion को disrespect करेंगे वो हमारे religion को disrespect करेगा यह बात बिलकुल सही है of course क्योंकि उसके लिए मुहम्मद ﷺ जानती भी नहीं है कौन है ना वो अल्ला को जानती है अगर वो जानती होती तो वो ऐसे बोल भी नहीं सकती है उसकी इनको ऐसे बोलेंगी तो वो बहुत गलत बात है और यह बिलकुल गलत है of course हमें किसी के religion को disrespect नहीं करना चाहिए नहीं उनके जो मुकदस हस्तियां है जैसे नोंने बताया उनको disrespect भी नहीं करना चाहिए क्योंकि इससे जो बंदा disrespect कर रहा है उसके उपर ही सबसे ज़्यादा उस बंदे के वे तो फरक नहीं पड़ा अभी वो अंटी मैडम ने बोला इतना कुछ हाना उसके इतना बोलने से problem किसे हुई लोगों को हुई उसको तो कोई problem नहीं उसका हो गया sort matter सारा कुछ sorted है and वो एक बंदी की वज़े से उसके सिर्फ बोलने की वज़े से उसको ignore किया किसे होती है उनने सही बोला अली मिर्जा साब ने जब मैंने भी सुना था यार इतने बड़े-बड़े कार्टून बनाए तब तो किसी ने कुछ नहीं बोला और यह मतलब एक छोटे से यह मुद्दे पर एंड इतना कुछ हो रहा है इतना कुछ इतना कुछ हो रहा है यहार जो जब भाट